नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। मेरा नाम है प्राची मिश्रा एंड sanskriti ias के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी जानते हैं कि बहुत दिन से पीरियड लीव्स को लेकर के सरकार से मांग की जा रही थी और फाइनली यहाँ पर सरकार एक मसौदा तैयार कर रही है कि छह दिन की पीरियड लीव्स यहाँ पर दी जाएगी महिलाओं को और वो भी पेड होंगी, यानी कि आपका पैसा नहीं कटेगा, सैलरी नहीं कटेगी और ना ही वो आपकी अदर जो लीव्स हैं उसमें काउंट करी जाएगी। अब इस पर वाद और विवाद दोनों ही चलता रहता है। अगर पीरियड लीव्स दे दी गई तो बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे हैं प्राइवेट सेक्टर्स जहां पर महिलाओं को लेने से कंपनी बचेगी, उनको यानी कि वर्क नहीं देगी, ठीक है। वहीं अदर हैंड पे कहा जाता है कि यदि जो महिलाओं का स्वास्थ्य है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, यदि उनके स्वास्थ्य की जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे, उनके लिए हम इस तरीके की लीव्स नहीं बनाएंगे, क्योंकि वो अपने दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव फील करती हैं, ठीक है। और पीरियड से एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पर उन्हें बहुत ज़्यादा पेन होता है और वर्क करना अब एक तरीके से इम्पॉसिबल सा लगने लगता है उस टाइम, तो उनको ये करना और सरकार के लिए ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है कि उनको ये छः दिन की लीव देनी ही देनी चाहिए और बहुत सारे लोग इसका समर्थन भी कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोगों का कहना है इससे महिलाओं के वर्कफोर्स में कमी आ सकती है। अब आप लोगों से मेरा ये प्रश्न है कि क्या पीरियड लीव्स छः दिन की देनी चाहिए या फिर दो दिन की पीरियड लीव्स सफिशियंट, या फिर पीरियड लीव्स देनी चाहिए या फिर नहीं देनी चाहिए। अगर ऐसा कुछ है तो आप प्राइवेट सेक्टर्स में भी आरक्षण लागू कर दो कि लगभग वहां पर थर्टी परसेंट जो एम्प्लॉय होंगे वो फीमेल्स होंगी, बाकी आप सेवेंटी परसेंट वहां पर मेल्स के लिए कर लीजिए, या फिर इस रेशियो को आप फिफ्टी फिफ्टी कर लीजिए यदि हम चाहते हैं कि महिलाएं सशक्त हों और साथ ही साथ जो समान जेंडर इक्वालिटी की बात की जाती है और उस इक्वालिटी को हम फुलफिल कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आप सभी से मेरा प्रश्न है, मुझे अवश्य कमेंट में बताइएगा। अब आ जाते हैं हमारी न्यूज़ पर। यहाँ पर हम समझेंगे कि भारत में ये जो लंबे टाइम से चीजें चल रही थी इसमें क्या-क्या बातें कही गई हैं, इसका पक्ष और विपक्ष क्या है और विभिन्न देशों में कहाँ-कहाँ पर आपकी पीरियड लीव्स लागू है और बाकी भारत के कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर आपकी पीरियड लीव्स दी जाती हैं। चलो शुरू कर लेते हैं आज का topic. Six paid period leaves per year, six paid period leaves की बात की जा रही है, यहाँ पर पर ईयर देनी है। Karnataka government plan to improve women work life balance. तो यहाँ पर टोटल आपकी सिक्स पीरियड लीव्स मिलने वाली हैं पर ईयर, जो कि आपकी क्या होंगी, पेड होंगी। छह दिन की एक साथ नहीं मिलने वाली, मतलब एक महीने में छह दिन नहीं मिलने वाली है, एक साल में छह दिन की बात करी जा रही है, ठीक है। तो हाल ही में कर्नाटक सरकार ने महिलाओं को पीरियड्स के लिए वर्ष में छह दिन की छुट्टी देने का प्रावधान किया है। इसके लिए सरकार ने एक 18 सदस्य जो सदस्यीय समिति है उसका गठन कर दिया है। यह समिति का जो विधेयक है उस पर यह मसौदा तैयार करें और ये जल्द ही आपका विधेयक यहाँ पर पेश किया जाएगा और जिसको कानूनी मान्यता मिल जाएगी, आपका कानून बन जाएगा, ठीक है।
इसमें महिलाओं के पीरियड लीव्स और मासिक धर्म से जुड़े स्वास्थ्य उत्पादों पर भी चर्चा की जाएगी कि जो वो सैनिटरी पैड यूज़ करती हैं या फिर मेंस्ट्रुएशन कप्स यूज़ करती हैं, उन पर भी कुछ आपका पैसा घटाया बढ़ाया जाएगा, ऑफिस में उनकी उपलब्धता होनी चाहिए, इन सारी चीज़ों को देखा जाएगा। ये प्रावधान सरकारी और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स पर ही लागू होने वाले हैं, तो ऐसा नहीं है कि यदि आपके प्राइवेट सेक्टर्स पर ही लागू होगा क्योंकि सरकार बनाई, नहीं, ये आपकी दोनों जगह होंगे, जो आपकी प्राइवेट सेक्टर्स हैं और जो आपके गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं, ठीक है। यदि इसे लागू किया जाता है तो कर्नाटक Period Leave देने वाला चौथा प्रदेश बन जाएगा। इससे पहले ये तीन जगह पे है, बिहार, केरल और उड़ीसा में। आगे बात करते हैं, महिलाओं के पास होगा छुट्टी चुनने का अधिकार। यहाँ पर कर्नाटक सरकार के मंत्री हैं संतोष लाड, इन्होंने बोला है कि इस मामले पर सभी का सभी जो दारोमदार है वो महिलाओं के ऊपर है कि वो ये छह दिन की Paid Leave लेना चाहती हैं या नहीं लेना चाहती हैं। सरकार देगी, कंपनी उनको देगी, कंपलसरी है। अब ये उन पर डिपेंड करता है, यदि उनको लेना है तो वो ले सकती हैं, यदि उनको नहीं लेना है तो वो नहीं भी ले सकती हैं। तो ये चूज किसको करना है, महिलाओं को चूज करना है। क्या होता है Period Leave? देखिए, Period Leave यानी कि मासिक धर्म अवकाश। पीरियड्स में महिलाओं महिलाओं को आप देखोगे कि कई बार क्या होती है कि वो चलने में या फिर बहुत ज़्यादा वर्क करने में या बहुत लंबे समय तक बैठ पाने में असमर्थ हो जाती हैं, क्योंकि आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा जो महिलाएं होंगी शायद वो मेरे से कनेक्ट कर पाएंगी कि मैं एक, यदि मैं वुमेन टू वुमेन बात करूं आप लोगों से, क्योंकि बहुत सारी लड़कियां मेरा जिस टाइम मैं वीडियो देख रही होंगी तो आपने कई बार नोटिस किया होगा कि कुछ जो पीरियड क्रैम्प्स होते हैं वो इस टाइप के होते हैं, ऐसा लगता है कोई अंदर से पकड़ करके हमें ऐसे नोच रहा हो, ठीक। वो क्रैम्प्स ना तो हम इस तरीके से जनरली सभी के सामने बता सकते हैं, ना ही उनको दिखा सकते हैं। फेस पे शो होगा तो वो और अलग टाइप का हो जाता है। और कोई कोई महिलाएं होती है जिनको बिल्कुल भी पेन नहीं होता है पीरियड्स में, पता ही नहीं चलता है कि उनको पीरियड्स हो रहे हैं। लेकिन आजकल का जो लाइफ स्टाइल हो गया है हमारा, हर महिला दूसरी तीसरी महिला में हमें पीसीओडी देखने को मिल रहा है। पीसीओडी की वजह से उनका वेट भी बढ़ता जाता है, साथ ही साथ उनको पीरियड्स में और भी ज़्यादा पेन होते हैं। कई बार जिनके पीरियड्स इनरेगुलर होते हैं उनको और भी ज़्यादा पेन फील करना पड़ता है। तो जिन महिलाओं के साथ ये दिक्कतें हैं उनको इस पीरियड लीव्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है, और यदि ये हर एक स्टेट में दी जाने लगेगी तो बहुत सारी महिलाओं के लिए हेल्पफुल भी हो जाएगा। बाकी आप सभी महिलाएं इस पर क्या अपना तर्क रखना चाहती हैं, मैं अवश्य जानना चाहूंगी। चलिए आगे आते हैं, किस राज्य में क्या प्रावधान है। बिहार की बात करें तो महिला सरकारी कर्मचारियों को हर महीने दो दिन की Paid Leave मिलती है। ये सिर्फ किसके लिए है? सरकारी कर्मचारियों के लिए। बात कर लेते हैं केरल की। केरल में यूनिवर्सिटी की छात्राएं लीव ले सकती हैं, 75% की बजाय उनकी 73% अटेंडेंस चल जाएगी। ये सिर्फ किसके लिए है? यूनिवर्सिटीज के लिए है। सिक्किम की बात करें, हाई कोर्ट की महिला कर्मचारी हर महीने में दो से तीन दिन की लीव ले सकती हैं, और बाकी सिर्फ और सिर्फ ये किसके लिए? हाई कोर्ट की महिलाओं के लिए। बाकी लगता है, मुझे लगता है कि असम में और कोई महिलाएं नहीं है, ना ही केरल में जो छात्राएं पढ़ रही हैं या ऑफिस में जॉब कर रही हैं वो महिला नहीं है, और बाकी जो बिहार की जो अन्य गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर रही हैं, लाइक गवर्नमेंट नहीं, जो अन्य प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रही हैं वो भी महिला नहीं है। तो इन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस के साथ यहाँ पर Period Leave लागू कर रखी है, जिसका मुझे नहीं लगता है कोई मतलब इस पर बनता है, क्योंकि अगर आपको देना है तो आप सभी के लिए दीजिए, स्पेशल एक कैटेगरी की सरकारी कर्मचारी, छात्रा या फिर हाई कोर्ट की महिला, तो फिर बाकी महिलाओं को आप क्या समझोगे, क्या वो महिलाएं नहीं है और वो क्या, क्या वो उस स्टेट में निवास नहीं कर रही है? तो ये तो गलत हो गया ना। चलो आगे बात कर लेते हैं। अब ये तो हमने देख लिया। नेक्स्ट आते हैं, अब तक भारत में स्थिति क्या है। देखिए, सबसे पहले वर्ष एक, एक सौ दस साल पहले की बात करें तब ये आपकी अवधारणा आई थी पीरियड लीव्स को लेकर के, और ये इतिहासकार थे और मलयालम साहित्य क्षेत्र के प्रसिद्ध आलोचक थे पी भास्करन्नी। इन्होंने बोला था अपनी केरल इन नाइनटीन्थ सेंचुरी में जिक्र किया था कि महिलाओं को, जो कि महिला शिक्षक हैं, छात्राएं हैं, उनको पीरियड लीव्स मिलनी चाहिए क्योंकि ये जरूरी है। तब की बात, 110 साल पुरानी ये बात है। इस पर किसी ने मुद्दा उठाया, किसी ने बात करी, अपने आप में ही बड़ी बात हो जाती है क्योंकि 110 साल पहले आप देखो स्थिति क्या रही होगी जब कोई महिलाओं के अधिकारों के बारे में बात भी नहीं करता था। तब ये साहित्यकार थे जिन्होंने बात करी थी। जनवरी 2023 में केरल सरकार ने उच्च शिक्षा विभाग के तहत आने वाले सभी राज्य विश्वविद्यालयों में छात्राओं के लिए इसकी शुरुआत कर दी। मार्च 2021 की बात करें तो दिल्ली सरकार ने भी महिला कर्मचारियों को Period Leave देने की घोषणा की थी। ठीक है, इस छुट्टी को कामकाजी महिलाएं मासिक धर्म चक्र के किसी भी दिन ले सकती थी, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। इसमें उनकी बाकी छुट्टियां नहीं कटेंगी, ऐसा दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला था। तो यदि बात की जाए दिल्ली सरकार की तो यहाँ पर महिलाओं को पीरियड लीव्स मिलती है। चलो आगे आ जाते हैं। वर्ष 1992 में बिहार सरकार ने ऐसा किया। 2018 में अरुणाचल प्रदेश ने संसद निमोंग एरिंग द्वारा लोकसभा में एक बिल, जिसको नाम दिया गया था पीरियड बेनिफिट के नाम से पेश किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बोला गया कि पेश किया गया है। इसमें कामकाजी महिलाओं के लिए Period Leave यानी कि पीरियड्स के दौरान छुट्टी की मांग की गई थी। वर्ष 2020 की बात करें तो उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर महिला शिक्षक संघ ने यूपी महिला आयोग और मुख्यमंत्री तथा प्रधानमंत्री को पत्र लिख करके मांग करी थी कि यूपी में Period Leave आपकी लागू होनी चाहिए। तो कुछ आपके स्टेट ऐसे हैं अभी वर्तमान में जो Period Leave को लेकर के बातें कर रहे हैं और इस पर लगातार काम किया जा रहा है कि इस स्टेट में भी Period Leave लागू हो जाए, बट अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं। Period Leave को लेकर के जैसे मैंने बताया कि कुछ तर्क हैं। कुछ लोगों का कहना है कि यदि आप Period Leave दोगे, यदि आप Period Leave जो है कि कोई पॉलिसी अगर वैसे बात की जाए भारत की, यदि मैं बात करूं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट कि Period Leave लोग को लेकर के तर्क और वितर्क क्या है। यदि ऐसे बात की जाए इंडिया में तो अभी तक कोई भी Period Leave को लेकर के पॉलिसी नहीं बनाई है सरकार ने। मतलब भारत के पास ऐसी कोई भी पॉलिसी नहीं है, लेकिन बहुत सारे कंट्रीज हैं जहां पर इसके लिए पॉलिसी बनाई गई है। भारत को पॉलिसी बनाने की आवश्यकता है। आगे आते हैं, कई कंपनियां हैं जो अपने कर्मचारियों को वेतन सहित Period Leave भी देती हैं, लेकिन अब बात यह आ जाती है हमें कुछ मुद्दों को जानना चाहिए इसमें। क्यों जरूरी है Period Leave? क्या महिलाएं इतनी कमजोर हैं कि उन्हें हर महीने एक्स्ट्रा लीव की जरूरत पड़ेगी? क्या इस तरह की कंपनी की जिम्मेदारियों को अच्छी तरह से निभा पाएंगी? यदि कोई एम्प्लॉय है तो क्या वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, यदि वो महिला कर्मचारी रखता है तो उसको सर्वाइव कर पाती है या नहीं? क्या इस तरीके से कंपनी को कोई नुकसान हो सकता है या नहीं हो सकता है? तो ये कुछ बातें हैं जो हमेशा कही जाती हैं। देखिए, इस दिशा में तमाम अध्ययन किए गए और इसमें अनुमान लगाया गया कि महिला कर्मचारियों को दो से तीन दिन Paid Leave देने का अतिरिक्त बोझ कंपनियों के सिर पर आ जाएगा और कंपनी जो है वो उनकी उत्पादकता पर असर पड़ेगा, साथ ही साथ नतीजा ये निकलेगा कि हमारी जीडीपी इफेक्ट होगी और कंपनी को प्रॉफिट कम होगा और वो महिलाओं को काम पर नहीं रखेंगे, यानी कि महिलाओं की जो भागीदारी है वो काम में कम हो जाएगी। ये पहली बार नहीं है जब Period Leave के लिए छुट्टी का प्रस्ताव किया गया है। ठीक है, यहाँ पे था 2023 में पूर्वी केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं स्मृति ईरानी ने संसद में इस तरह की योजना का विरोध करते हुए कहा था कि मासिक धर्म एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, इसे विशेष छुट्टी की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम इसे विकलांगता नहीं मानते हैं। ये विकलांगता नहीं है कि आप इसे विकलांगता के रूप में देख करके और हमारे ऊपर दया खा करके आप यहाँ पर छुट्टी दो। खैर, मैं इनके इस स्टेटमेंट से सहमत नहीं थी। मैं Period Leave का बेसिकली जो है वो सपोर्ट करती हूँ, आप लोग करते हो या नहीं तो मुझे जरूर बताना। सर्वोच्च न्यायालय इसको लेकर के क्या कहता है, देखिए जनवरी में आप देखोगे तो वकील शैलेंद्र मणि त्रिपाठी थे जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी इसको लेकर के। ये याचिका महिलाओं की Period Leave देने के प्रावधान को लागू करने से संबंधित थी। ठीक है, इसमें मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 की धारा 14 के अनुपालन का जिक्र किया गया था और बोला गया था कि केंद्र और सभी राज्यों को छात्राओं व कामकाजी महिलाओं के लिए उनके कार्यस्थल पर मासिक धर्म के दौरान Paid Leave की मांग की गई है। याचिका का आधार था, आधार जो था वो था कि पेड Period Leave कोई लग्जरी नहीं है बल्कि महिलाओं की बिल्कुल सहज और प्राकृतिक जरूरत है जो कि यहाँ पर माननी चाहिए। हालांकि 25 फरवरी को न्यायालय ने सुनवाई से इनकार करते हुए कहा कि ये नीतिगत फैसला है और इस पर सुप्रीम कोर्ट कोई भी टिप्पणी नहीं कर सकता है। इस पे पूरा का पूरा जो दारोमदार है वो केंद्र के ऊपर आता है कि केंद्र इस पर क्या फैसला सुनाएगा, केंद्र इस पर नीति बनाना चाहता है, पॉलिसी बनाना चाहता है या नहीं, क्योंकि ये केंद्र का काम है पॉलिसी बनाना, ना कि सुप्रीम कोर्ट का काम है इस पर कोई भी पॉलिसी बना, बनाना। वर्तमान दौर में महिलाएं कुशल व अकुशल श्रमिक के रूप में हर क्षेत्र में अपनी मौजूदगी दर्ज कर रही हैं। ऐसी स्थिति में Period Leave का प्रावधान महिलाओं के वर्किंग स्किल को क्या कर सकता है, यहाँ पर बहुत ज्यादा इफेक्ट डाल सकता है। साथ ही साथ आगे बात करें तो विश्व स्तर देखते हैं कि विश्व स्तर पर कौन-कौन से देश हैं जहां पर इसके बारे में बात की गई है। स्पेन, साल भर में 4 दिन की छुट्टी यहां पर मिलती है स्पेन में। साउथ कोरिया महीने में 1 दिन की Unpaid Leave यहां पर वो ले सकती हैं। जापान की बात करें तो महिलाएं चाहें तो लीव की मांग कर सकती हैं, मिल जाएगी। फिलीपींस महीने में 2 दिन की यहाँ पर छुट्टी मिलती है। वियतनाम महीने में 3 दिन की छुट्टी मिलती है। ज़ाम्बिया की बात करें तो 1 दिन की छुट्टी यहाँ पर महिलाओं को दी जाती है। नेक्स्ट आ जाता है आपका इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में आपकी 2 दिन की छुट्टी मिलती है। और ताइवान की बात करें तो यहाँ पर एक साल में 3 दिन की छुट्टी महिलाओं को दी जाती है। तो इस तरीके से आपके सारे देश थे जो मैंने बता दी। सबसे पहले देखते हैं तो 1920 में पहली बार वर्करों के लिए Paid Leave की जो प्रावधान है वो रूस ने किया था। इसके बाद जापान आ जाता है, 1947 में शुरू किया गया था मासिक धर्म अवकाश, और यहाँ पर हर महीने एक दिन की छुट्टी वो ले सकती हैं। दक्षिण कोरिया आ जाता है, इंडोनेशिया आ जाता है। तो इस तरीके के कुछ देश हैं जो आपके क्या है Period Leaves देते हैं, लेकिन भारत में ऐसा कुछ भी नहीं है। कनाडा की बात करते हैं तो यहाँ पर वर्तमान कर्मचारियों के लिए भुगतान किए गए मासिक धर्म अवकाशों को अनिवार्य करने वाला कोई संघीय कानून नहीं है।
आगे आ जाते हैं बांग्लादेश। बांग्लादेश में वर्ष 2017 में मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू की गई थी और इसके तहत देश की सरकार ने एक कानून बनाया जिसके तहत मासिक धर्म में पीड़ित महिलाओं को हर महीने दो दिन तक का भुगतान किया गया और मासिक धर्म अवकाश लेने की अनुमति दी दी गई थी। तो इस तरीके से कुछ कंपनियां हैं जो मासिक धर्म अवकाश देती हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया की कंपनी मोदी बॉडी है, भारत में स्थित जोमैटो है। ये लोग क्या है, यहाँ पर क्या है, आपकी जो पीरियड लीव्स हैं वो प्रदान करती हैं। आगे देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य में महिला कर्मचारियों को पीरियड लीव्स के लिए वर्ष में छह दिन का अवकाश देने का प्रावधान किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, उत्तराखंड या फिर केरल। तो आप सभी मुझे कमेंट में इसका आंसर जरूर दीजिएगा, साथ ही साथ अपना तर्क जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.